हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे इंग्लिश word Be Patient की Hindi में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है। Be Patient की Hindi में मतलब है धैर्य रखें। चलिए कुछ एग्जाम्पल के जरिए इस Word की Hindi में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, you need to be patient and give him a little space. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है आपको धैर्य रखने और उसे थोड़ा स्पेस देने की ज़रूरत है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। He had have to be patient with her. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है उसे उसके साथ धैर्य रखना होगा। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। But I tried very hard to be patient for teacher sake. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है लेकिन मैंने शिक्षक के लिए धैर्य रखने की बहुत कोशिश की। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। I will try to be more patient. इस सेंटेंस का Hindi में मतलब है मैं और अधिक धैर्य रखने की कोशिश करूंगा। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ Be Patient की Hindi में मतलब क्या होती है और सेंटेंस में इसका इस्तेमाल कैसे होती है वो अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह से और भी english Word Hindi में एग्जाम्पल के साथ जानने के लिए हमारे इस चैनल के होम पेज में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।